Hello Friends, The Top Presentation के Official YouTube चैनल पर आपका स्वागत है जैसा कि हमने अपने पिछले वीडियो में डिसक्स किया था How to Crack, IVPS, RRB, PO and Collect 2020 तो दोस्तों, अब हम डिसक्स करने जा रहे हैं How to Attempt 40 out of 14 Quant Section दोस्तों, स्टुडेंट्स के क्वेरी मेरे पास आई है कि Sir, हम 40 क्वेरी में कैसे Attempt करेंगे Reasoning Section भी होता है Reasoning में 40 क्वेरी में 45 मिनट्स है तो दोस्तों, मैं सबसे यह बात कहना चाहता हूँ अगर आपके पास Approach सही है क्वेरी में अटेम्ट करने की तो आप easily 80 out of 80 अटेम्ट कर सकते हो वो भी 40 से 41 मिनट में तो इसके लिए दोस्तों, आज हम डिसकस करते हैं Quant Section के बारे में तो अपना पहला Topic है Square Square दोस्तों, अगर आप bank के exam देने जा रहे हो या bank की preparation करते हो तो आपको एक से लेके 40 तक के Square याद होने चाहिए एक से लेके 25 तक के Q याद होने चाहिए तो दोस्तों, एक से लेके 2000 के square के ह liberté करेंगे इसमें पहले बात करते हैं हमँपन पचास के नज़्दी की संक्यों का इस ह्क्वाइर निगाना सबसे पहले बात करूंगा मैं पचास के नज़्दी की संक्यों का Square Calculate करते हैं तो दोस्तों, 50 पलस इसका मतलब है कि 50 से सिंख्याओं का स्क्वsover कल्कुलेट के से करते आ हमें बेस मांना है 25 और 25 ही क्यों मांना क्यों दोस्तों पत्सास का weapon क्या हुता है 25 और मैं प्थीप लस की बात करता हूं तो मैं 51 का स्क्वार लेता हम 56 का स्क्वार लेता हूं देखो 51 का square हम calculate करते हैं तो 51 का comparison करना है 50 से 50 में 51 कितना ज़्यादा है एक ज़्यादा है तो मैंने 25 में एक जोड़ दिया कितना हो गया 26 और जितना ज़्यादा था उसी का square दो डिजिट में इसके आगे लगा देना 2601 51 का square हो गया 56 की बात करें तो 50 से comparison करता हूँ में तो 50 से कितना ज़्यादा है तो हमने 25 में 6 एड़ कर दिया कितना हो गया 31 और 6 का square 36 यह square आगया आपका 56 का दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं 64 का square इसी परकार से निकालते हैं अगर आप 64 का square निकलने जारे हो तो यह important होता है RRB के जम के point of view से ऐसा क्यों क्यों क्योंकि 64 का square किसी संक्या का cube भी होता है वो आप मुझे comment section में बता देना 64 का square दोस्तों देखें 50 में कितना ज़्यादा है 14 ज़्यादा है तो मैंने 25 में 14 एड़ गिया कितना हुआ 39 14 का square 196 लास्ट की 2 डिजिट लेनी है अपने को हमने लिया 96 1 को मैंने इसमें add कर दिया तो दोस्तों कितना हो गया 4096 यह हो गया 64 का square complete calculation दोस्तों mental calculation होने चाहिए without pen paper अगर आप पे pen paper लेके learn of sheet पे last में square लिखते हो तो दोस्तों वो आपकी संतुष्टी के लिए होगा paper crack करने में help नहीं कर पाएगा यह square आपको याद होने चाहिए आपको crack करना आना चाहिए कि भी कैसे मैं calculate कर सकता हूँ next बात करते हैं 50 minus संख्याओं का तो 50 से 40 संख्याओं का square कैसे calculate कर गया है तो 48 का square निकालना होता है यह हमें निकालना है 43 का square तो दोस्तों बेस अपना 25 है 50 minus तो 48 पचास में कितना कम है दो कम है तो 25 में मैंने 2 कम कर दिया दोस्तों कितना होगा 23 दो का square कितना होता है 04 यह होगा 48 का square 43 की बात करें तो 43 50 में कितना कम है? 7 कम है तो मैंने 25 में 7 कम किया कितना हुआ? 18 और 7 का स्कुएर कितना होता है दोस्तों? 49 यह हो गया 43 का स्कुएर नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो 38 का स्कुएर कैलकुलेट करते हैं अपन इसी परकार से दोस्तो 38 50 में कितना कम है 12 कम है तो 25 में 12 कम किया कितना होता है 13 और 12 का स्क्वाइर 144 होता है हमें लेना लास्ट की 2 डिजिट 44 वन को मैंने इसमें एड़ कर दिया तो वन को एड़ किया तो कितना हुआ 144 यह हो गया दोस्तो 38 का स्क्वाइर अब हम बात करते हैं 100 के नजदी की संक्यों का स्क्यों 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 का स्क्य लगा देते हैं उसी का square कर गए दो ज़्यादा था दो का मैंने square लगा दिया 0 4 यह दोस्तों 10404 हो गया 102 का इसको 106 के square की बात करें अगर तो 106 100 में कितना ज़्यादा है 6 ज़्यादा है मैंने इसमे 6 जोड़ दिया 112 और 6 का square होता है 36 यह हो गया 106 का square next अगर अपन इसी परकार से बात करें 118 के square गी तो 118 100 में कितना ज़्यादा है दोस्तों 18 ज़्यादा है तो मैंने 18 जोड़ दिया कितना हो गया 136 18 का square कितना होता है 324 होता है तो हमने ले लिया 24 और 3 मैंने यहाँ पे 8 गर दिया तो 139 24 यह square हो गया 118 गा समझ में आ रहा होगा दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं अगर आपको प्रेक्टिस करनी है तो इस बाद में प्रेक्टिस कर लीजिएगा मैं अभी आपको सिर्फ एक ट्रिक बता देता हूँ बाद में 900 तक सेम ट्रिक कोई चेंज़ नहीं है बेसिक समझ लीजिए पहले 200 प्लस अगर मैं बात करता हूँ 201 के square गी तो दोस्तों comparison करना है 200 से तो 201 200 में कितना ज़्यादा है एक ज़्यादा है तो मुझे इसी में एक जोड़ देना है 202 multiply करूँगा मैं 2 से ऐसा क्यों कर रहा हूँ क्योंकि comparison किया अपने 200 से तो मैंने 200 का ले लिया 2 multiply किया 404 कितना ज़्यादा था दोस्तों एक ज़्यादा था एक का square लगा दिया मैंने 40401 यह square हो गया 201 का एगर इसी परकार मैं बात करूँ 198 के square गी तो दोस्तों 200 में कितना कम है दो कम है तो 198 में 2 कम किया अपने 196 इसका multiply भी 2 से करेंगे एक से नहीं करना क्योंकि अपने comparison किसे किया 200 से किया और 200 का अपने क्या लेना है 2 लेना है 196 का multiply 2 से करना एक तो होता कि अपने डारेट multiply करने बेट जाएं basic method दूसरा आपको short trick बताता हूँ 196 का multiply 2 से करना मैंने 200 का कर दिया 200 into 2 कितना हो गया दोस्तों 400 200 में कितना कम है यह 4 कम है तो 4 का multiply 2 से किया 8 तो मैंने 400 में 8 माइनस कर दिया कितना हो गया 392 next कितना कम था यह 2 कम था तो 2 का square 0 4 यह हो गया 198 का square 39204 दोस्तों समझ में आ रहा होगा ऐसा मैं मान लेता हूं next बात करें अगर अपन तो दोस्तों 1000 के नजदी की संक्यों का square calculate करना same as it is जैसे आपनने 100 के नजदी की संक्यों का square calculate किया था दोस्तों 1000 के नजदी की संक्यों का square calculate करना है तो मैं अगर देखते हूं 1001 का square अपन क्यलकुलेड गरते हैं तो 1001, 1000 में कितना ज़्यादा है एक ज्यादा है तो मैंने इसमें एक जोड़ दिया एक हजार दो जितना ज्यादा उसी का स्क्वेर एक ज्यादा था एक का स्क्वेर लेकिन दोस्तों इस बार तीन डिजिट में लेना है 001 ये स्क्वेर किसका हो गया 1001 का नेक्स्ट में बात करूँ अगर 998 का स्क्वेर 998 1000 में कितना कम है दोस्तों 2 कम है तो मैंने इसमें 2 कम कर दिया 996 2 का स्क्वेर 0,4 होता है लेकिन 3 डिजिट में लेना है तो अपने गो 004 ये होगिया दोस्तों 1000 के नजदी की संक्या होंगा स्क्वेर केल्कुलेट करना दोस्तों स्टूडेंट्स के मन में आ रहा होगा कि अगर 500, 600, 700, 800 इनके नजदी की संक्या होगा है तो उनका स्क्वेर हम कैसे करें तो दोस्तों अपने 600 से किया तो मैं को multiply किसे करने पढ़ेगा 6 से multiply करने पढ़ेगा multiply करें 3 6 2 4 ये इसका multiplication होगा कितना जदा था 2 जदा था 2 का स्क्वेर 0 4 ये इसका स्क्वेर होगा दोस्तों उमीद है आपको समझ में आया होगा और अगर पसंद आया हो तो कमेंट और लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राब करें बेल आइकन पर बटन दबाएं जिससे आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो के अपलोड के बारे में जानका नहीं मिलेगी थेंक्यू दोस्तों